आउसे बिल्लाहि मेने श्यत्वान रोचीम बिस्मिल्लाहि रोख्मान रहीम असलाम लेकुम दोस्तों मुफिन एक बार फिर आप लोगों के साथ है MGT402 को आफ्ट हैं एंड मेनेजमेंट अकाउंटिंग की जो हमारी असाइनमेंट नंबर वन आई हुए है उसके साथ दोस्तों जिन दोस्तों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो जल्दी से मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें तक मेरी हर आने वाली जो वीडियो है वो आप लोगों दक पहुंच सके और आप उसे फीक सके तो आइए हम लोग अपनी अफाइनमेंट देखते हैं दोस्तों हमें इस अफाइनमेंट में एक केस दिया गया है इसमें अफाइनमेंट जो कॉस्टन है वो है मेटिरियल लेजर कार्ड औफ लेधर बैग मनिफेक्टिरिंग कंपनी फ़री मंथ अपरिल दो अवार उनिफ शोईंग दा फॉलविंग ट्रांसक्शन ओन इसके साथ ही कुछ हमें अडिशनल इंफमेशन दी गई है इसके साथ है त्टिवर पिडियड शिक्स अंडर्ड डिरेक्ट लेबर और इंकर्ड इन फेक्टरी छे सो गहंते वह इस मन्त के अंदर लेबर और हैं डिरेक्ट लेबर वाज दो 20,000 डिरेक्ट लेबर जो है वो हमारी 20,000 है and factory overhead applied rate वाज रस 50 पर डिरेक्ट लेबर और और जो FOH हैं वो हमारे जो हैं वो 50 रुपे पर और घंटे के साब से हैं ending inventory in finished goods वाज goods and working process वाज 13,000 and 12,000 respectively there is no beginning inventory in the finished goods and working process अब ये information के साथ हमें required क्या है prepare material ledger card by using weighted average costing under perpetual inventory method हमने एक तो material ledger card बनाना है by using the weighted average costing method और हमने perpetual inventory system को भी mind में रखना है second जो requirement है for this assignment that is prepare craft of goods sold statement at normal and actual if actual factory overhead was 50,000 for the month of April हमने actual के साथ भी craft of goods sold statement बनानी है और normal के साथ भी बनानी है note दिया हुए in case of cast competition use the two decimal places where in February हमने इशारिया के बाद जो है वो दो मतलब points लेने हैं इसे ब्यादा नहीं लेने अब इसके solution की तरफ चलते हैं जी इसके solution में हमें पहला जो requirement थी that is material ledger card हमने बनाना था perpetual inventory method को follow करते हुए उसमें देखें सबसे पहले हमारे पाफ जो है पहले है कि 5 April को company का जो opening है balance वो इतना है यही मैंने यहां पर first transaction लिखी है इसी तरह हम one by one हर transaction को लेते जाएंगे और enter करते हैं 4 April को उनने material purchase किया जी अठारा फो यूनाट और उनकी जो cost per यूनाट वो ग्यारा रुपे है तो इस तरह टोटल जो amount है वो उननी फिवार 800 बन जाएगी अब हमने weighted average cost of method यूज़ करना है तो हम क्या करेंगे हम इसको जमा कर लेंगे कि उननी फिवार 800 जमा 13,000 और इसको divide कर देंगे जितने हमारे unit बनते हैं 31 तो हमारे पाफ जो पर unit cost है वो आजाएगी 10.58 तो 31 वरब 10.58 तो हमारे पाफ बन जाएगा 32,798 यह हमारे पाफ बैलन्स हो जाएगा 4 अपरिल को इसके बाद 13 अपरिल को उनने 2200 unit इशू की हैं तो हमारे पाफ 31 unit बढ़ा है 22 हमने इसमें से इशू कर दिया 10.58 तो हमारे जो total value बन दिया है वो 23,276 बनती है तो हम 31 सो में से माइनास कर देंगे 2200 unit तो हमारे पाफ बागी के जो unit है वो 900 बचेंगे और जो उनकी cost पर unit वो 10.58 है तो इस तरह total जो amount बनेगी वो 9,500 बाइस बनेगी इसी तरह हमने 19 अपरिल को परचेव किया material कुछ और 1700 unit हैं जी 1700 kg 12 रुपे के हिसाब से हमने परचेव किया तो इनकी जो total amount है वो 20,400 बनती है तो हमने 9,522 जमा 20,400 और इसको डिवाइड के 2600 के साथ क्यूंके हमारे 900 और जमा 17 unit 2600 बन गए तो हमारे पाफ जो पर unit cost बनती है वो 1150 बनती है तो हम जब 11.50 को वरब देंगे 26 के साथ तो हमारे पाफ 39,900 amount बन जाएगी total अब हमने क्या किया है हमने 900 unit फिर issue की है 900 unit जो है वो अब 10.85 बलके 11.50 से issue होंगे तो 9.50 के साथ हमने issue की है तो वो total जो cost उनकी बनती है वो 10.350 बनती है इसके साथ ही हमारा जो balance बज़ता है वो 17.50 बनती है और 11.50 के उनकी cost per unit और टोटल अवांट जा है वो 19.5.50 है तो इसमें देखें जो 5 अपरल को है ये हमारा opening balance बन जाएगा और ये जो last में है ये हमारा closing balance बन जाएगा आगे ये तो थी हमारी 5 requirement of this assignment आगे हमने second requirement देखनी है इसमें देखें इसमें हमें जो है cast of goods told statement बनाई है at normal के उपर वो normal opening रा material जैसे मैंने पिछे ही भी बताया कि ये शुरू वाला जो 13 वार है that is the opening और 19.50 जो हमारा closing month का बन जाएगा तो ये हमारा closing material बन जाएगा तो इसी तरह हमने opening material लिया 13,500 इसके साथ एड़ की है पर जेविव जो हमारी 35,000 की है तो ये हमारे पास material एवेलेबल फॉर यूज जो है वो और 40,000 जाएगा इसी तरह हमने इसमें से left किया closing रा material वो मैंने बताया था कि 19.50 है तो ये जब हमने minus कि तो हमारे पास total material यूज जा है वो इसके साथ हमने अड़ किया direct labor labor हमें 20,000 दी कई थी वो हमने इसके साथ एड़ की तो हमारे पास प्राइम कॉश्ट जो है वो हमारे पास ताफी फार 50,000 आगे अब हमने अड़ किया applied F.O.H. applied F.O.H. जो हमारे थे 600 घंटे थे और 50 रुपे पर घंटे के इसाफ़ा तो 30,000 बनते हैं यहां पर मैंने उसकी कल्कुलेशन भी कर दिया के लेबर और जो है वो 600 थे F.O.H. रेट जो है वो 50 रुपे पर घंटे के इसाफ़ा था तो टोटल F.O.H. जो तो 30,000 के बन गए यह 30,000 आ गया तो इस तरह हमारी जो टोटल F.O.H. है वो 1,17,550 बन गए इसके साथ हमने एड करना है working process और माइनफ करना है लेफ करना है closing working process तो opening working process हमारा कुछ नहीं था तो closing working process जो है हमारे पर 12,000 था हमने इसमें से left किया तो हमारे पास cost of goods manufactured वो हमारे पास एक लाग 5,550 आ गए इसके साथ हमने एड करना है opening finished goods और left करना है closing finished goods तो opening finished goods थी नहीं वो वीडो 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 मैंने लिख दी है closing finished goods वो हमारे पर 13,000 की थी वो हमने इसमें से minus किया तो हमारे पास cost of goods sold जो है वो आ गई हमारे पाफ 92,550 तो यह हमारी बन गई cost of goods sold statement at normal अब हमने बनानी है cost of goods sold statement at actual अब actual हम कैसे बनाएंगे बाकी फारी जी वही आएंगी फिर अफ हमने इसमें देखना है के FOH की calculation अब देखें अप्लाइड जो FH है वो हमने पिछे जो calculate किया है वो 30,000 है मुझलब 600 गंटे है हमारे पास 30,000 है total तो यह हमारे पास 30,000 बन गया है लेकिन actual वो हमें जो question के अंदर दे रहा है वो हमारा 50,000 है it means के we have left charge तो और यह under FOH चार जागा तो जो under FOH चार जाता है उसको पिर amend के उपर जाके and add कर देते हैं difference between FOH का जो है actual का और applied का देखें applied जो है वो हमारे 30,000 थे और जो actual है वो 50,000 तो 20,000 हमने कम चार्ज की है तो 20,000 हम cost of goods sold statement के अंदर और add कर देंगे तो इस तरह हमारी cost of goods sold statement at actual बनेगी वो 112,550 बन जाएगी तो दोस्तों यह थी हमारी assignment M.G.T. चार्फ़दो cost and management accounting की muffin भाई का चैनल देखते रहे है youtube.com slash vff4u और muffin भाई की website vufff.com भी वरीओर विविट किजिए वहाँ पे आपको mid term और past term के हवाले पे material अवेलेबा है वहाँ पे paper available है वहाँ चाहिए download कीजिए और exam की तयारी कीजिए thank you very much दोफ़तो Allah अफिव